टी20 वर्ल्ड कप 2022 में रविवार को जिम्बाब्वे और बांग्लादेश के बीच रोमांचक मुकाबला खेला गया। ब्रिस्बेन में खेले गए इस मैच में बांग्लादेश ने जीत दर्ज की। इसी के साथ पाकिस्तान टीम के लिए एक बार फिर टेंशन बढ़ गई है। उसके सेमीफाइनल में पहुंचने की उम्मीदें थोड़ी कमजोर होती दिख रही हैं। मैच में बांग्लादेश टीम के कप्तान शाकिब अल हसन ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग का फैसला किया था। इसके बाद टीम की शुरुआत खराब रही और उसने 31 रन पर ही दो विकेट गंवा दिए थे। फिर ओपनर नजमुल हुसैन सांतो ने 55 बॉल पर इकहत्तर रनों की पारी खेलकर टीम का स्कोर 7 विकेट पर 150 तक पहुंचाया। सांतो के अलावा अफीफ हुसैन ने 29 रन बनाए। एक सौ इक्यावन रनों के टारगेट का पीछा करने उतरी जिम्बाब्वे टीम की भी शुरुआत अच्छी नहीं रही। टीम ने 35 रनों पर ही टॉप चार विकेट गंवा दिए थे। यहां से सीन विलियमस ने मोर्चा संभाला, लेकिन टीम को आखिर में जीत नहीं दिला सके। उन्होंने 43 बॉल पर चौंसठ रनों की पारी खेली। जिम्बाब्वे ने आठ विकेट गंवाकर एक रन बनाए और तीन रनों से मैच गंवा दिया।